हाय एवरीवन, तो आज हम निकल चले, निकल चुके हैं एक लंबी टूर पे। आप सबको दिखाते हैं। ये देखिए सुबह के बज रहे हैं चार, चार नहीं साढ़े चार लगभग हो रहे हैं और हम निकल चुके हैं। ये है लखनऊ के हाईवे और इस हाईवे से हम जा रहे हैं। दिल्ली पब्लिक स्कूल है इधर और ये हाईवे को कहते हैं शहीद पथ। इस रास्ते से हम जा रहे हैं अपने सपनों का, जो सपने में कभी सोचे थे हम कि क्या हम जाएंगे, तो आप सबको दिखाते हैं कहाँ हम जा रहे हैं। अभी नहीं बताएंगे कहाँ हम जा रहे हैं। इसके पहले आप ये देख लीजिए, मेदांता हॉस्पिटल पहुँच गए हैं। फिर इसके बाद थोड़ी दूर बाद गाड़ी काफ़ी स्पीड चल रही है, स्पीड में है और एरोप्लेन की भी स्पीड बहुत तेज़ है। फिर ये आ गया जो आज लखनऊ का सबसे बड़ा लुलु मॉल और फेमस भी है। लुलु मॉल नया ओपन हुआ है अभी। इसको देखने के लिए सभी लोग तरसते हैं। बहरहाल अभी हम तो नहीं गए हैं, बाहर से ही आप लोगों को व्यू दिखा दे रहे हैं क्योंकि अभी अपनी वो हिम्मत नहीं है अंदर जाने का <laughs> क्योंकि वहाँ बहुत ही महंगे महंगे सामान है। ये आ गया लखनऊ का, क्या मेरी भाषा है, ताज होटल। ओमैक्स है लेकिन मेरी नज़रों में ये ताज होटल है। नीचे ये इधर देखिए येलो कलर में ये 108 पुलिस आपातकालीन सेवा। तो हम चल दिए हैं। इसके बाद आगे आकर के थोड़ी दूर रुके हैं क्योंकि लग गई थी बहुत तेज़ी ठंड। आज के दिन आज बहुत ही ठंड लग रही है, कोहरा भी था काफ़ी। तो ये एक कॉलेज है, बनारसी बाबा बनारसी दास इंस्टीट्यूट है, काफ़ी बहुत काफ़ी बड़े में है। यहाँ रुक कर के हमने थोड़ी चाय की चुस्की ली गरम गरम। इसके बाद थोड़े टाइम रुके थे। फिर यहाँ ये पीछे देखिए ईंट का भट्ठा जो कहते हैं, ग्रीन सिटी, बीबीडी, जिस नाम जिस भी नाम से जानिए। तो हम लोग यहाँ थोड़ी देर थोड़ी देर रुके हैं। हो गया था लगभग छः बज गए थे आते आते। फिर थोड़ी दूर रुक कर के इसके बाद हम चले हैं अपने मंजिल की तरफ़। और ये देखिए सनराइज कितना अच्छा लग रहा है। पर्ल गार्डन, ये व्यू बहुत ही अच्छा लग रहा है। काफ़ी जूम करके दिखा दे रहे हैं आप सबको। और मुझे जाना है सीधे अयोध्या वन वन नाइन किलोमीटर। इसकी थोड़ी दूर आकर के आप सबको ये दिखा रहे हैं, देखिए। सूर्य नारायण दिख ही नहीं रहे हैं, एकदम इतना ज़्यादा घना कोहरा है। आगे की कोई भी गाड़ियाँ आगे दिख ही नहीं रही हैं कि कोई दिखे। जबकि हाईवे भी है, हाईवे नहीं भी था तो भी कोहरे बराबर था। ये गाड़ी देखिए जा रही है, आपको दिख रही है? थोड़ी दूर बाद आगे जा कर के नहीं दिखेगी, क्योंकि हमारी भी गाड़ी बहुत स्पीड में है। और ठंड भी बहुत ज़्यादा लग रही थी। तो फाइनली फ्रेंड हम आ गए अयोध्या नगरी में। ये है बाहर ऊपर का ओवर ब्रिज का पुल, ओवर ब्रिज का व्यू है। आप सबको दिखा दें, ये ऐसे तो लग रहा था आगे दिया हुआ था, बोर्ड पे लिखा हुआ था कि ये एयरपोर्ट का एरिया है, पर एयरपोर्ट नहीं है। ayodhya धाम में आपका स्वागत है। ये कितना अच्छा लग रहा है व्यू, ये तो मेरा मन ही मोह लिया एकदम, इतना अच्छा मुझको लग रहा था। साइड साइड में देखिए बंद बजरंग बली के तो दर्शन पहले ही हो गए, हनुमानगढ़ी जाने का समय ही नहीं मिला। इधर शमशान घाट का आपको बोर्ड लग गया। किनारे किनारे देखिए कितने जगह में बनाया, काफ़ी ज़्यादा अब इसका विकास हो गया है। हम तो पहली बार गए हैं, हमने कभी देखा नहीं था। कभी ऐसा लगता है जैसे सपनों में देखे थे, सपनों में सुने थे, बहुत छोटे थे तब भैया भैया मेरे गए थे, ये बड़े भाई साहब। कनक भवन सब रास्ता दिखा दिया है यहाँ पे। इसके बाद ये लता मंगेशकर चौक है, जो बहुत ही, ये दृश्य बहुत ही मनमोहनी है। मुझे बहुत अच्छा लगा, आप सब भी जाएँगे तो आप सबको भी बहुत अच्छा लगेगा यहाँ पे। सभी लोग फ़ोटो खिंचा रहे हैं तो मेरे पास ज़्यादा समय तो नहीं था, पर हमने गाड़ी से ही घूम लिया जो भी <laughs> घूमा। मंदिर वगैरह। अब इधर सामने बजरंगबली हैं, राम, रामचंद्र जी को और लक्ष्मण भैया को लेके उड़ रहे हैं। इधर मोदी जी, योगी जी। हाँ।
ये हम फिर अपने गाड़ी को मोड़ लिए। अब चल रहे हैं हम, हमें हनुमानगढ़ी जाना है। तो हमारी गाड़ी मुड़ गई, वहाँ अभी एक ट्रैफिक पुलिस थी, पूछे हैं। पूछ करके हम आगे की तरफ़, क्योंकि देखे थे नहीं इस वजह से हम लोग पूछ पूछ के जा रहे थे। ये सभी देखिए, सब टूट गए हैं, दोनों तरफ़ की, दोनों तरफ़ सारे घर जो आगे बने थे सब टूट गए हैं। काफ़ी काम जो है, रोड भी चौड़ी हो जाएगी और अब अच्छा भी लगेगा। विकास के मतलब बन रही है अयोध्या नगरी। प्रभु श्री रामचंद्र जी की नगरी है। अब 2024 में इसका हो रहा है कि उद्घाटन पीएम जी करेंगे। प्रधानमंत्री जी का जब चुनाव होगा तो उसमें करेंगे। ये अयोध्या का सरकारी हॉस्पिटल है। तो हम सबको जाना था हनुमानगढ़ी और पहुँच गए थे बहुत आगे। इसके बाद गाड़ी घुमा करके फिर आए हैं। ये हनुमानगढ़ी है। अब हम जा रहे हैं प्रभु श्री राम ramlala के दर्शन करने के लिए। तो ये सामने का दशरथ महल है। हमारी गाड़ी इधर मुड़ जाएगी, फिर हमें अलग रास्ते से फिर वहाँ पे पुलिस थे, वो लोग बताएँ। ये मंदिर है, इसके आगे इसके आगे है तो ramlala के दर्शन होंगे। तो हमें तो ज़्यादा दर्शन वहाँ मोबाइल ले जाना अलाउ नहीं था, क्योंकि आगे ही मोबाइल, पर्स पर्स में पैसा निकाल लीजिए। मोबाइल, घड़ी, बैग, जो भी वगैरह, जो भी सामान आपके हैं, पचास रुपए का टोकन मेरे से तो ठग लिया। आगे फ्री चल रहा था, हमने उस चीज़ को देखा नहीं। रास्ते, हमारा रास्ता अलग था तो हमने पीछे से देख, देखा नहीं। और थोड़ा आगे जब चले हैं तो जब पहले ही जमा हो गया था तो कहाँ से निःशुल्क करेंगे। लेकिन फिर भी घूमे वहाँ पे, ramlala अभी टेंट में ही है, मंदिर का निर्माण हो रहा है, बहुत ही भव्य तरीके से मंदिर का निर्माण हो रहा है। उसमें कोई संदेह नहीं है, बहुत ही अच्छा लगेगा जिस दिन बन जाएगा वो मंदिर। खैर, ये बहुत ज़्यादा हमने घूमा तो नहीं, पर ramlala के दर्शन हो गए जो कभी नहीं जे देखे थे ज़िंदगी में। आज पच्चीस, अट्ठाईस साल की उम्र में हमने कभी नहीं देखा। finally आज हमने वो चीज़ को देख लिया जो पापा, भैया, दादी सबके से सुने थे, वो आज हमने देख लिया। आप सब भी विजिट करिए अयोध्या नगरी में और देखिए। ये अब हम निकल गए हैं बाईपास, जिस हाईवे से हमको जाना है। अब नीचे नीचे रोड से निकल जाएंगे। हमको और आगे जाना था, इस वजह से तो आप सब भी आइएगा। और ये सरयू माता के दर्शन हो गए, सरयू जी के। तो finally फ्रेंड, आप सभी को मेरे ब्लॉग में बहुत अच्छा लगा होगा। अब हम अपनी वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। आप मेरे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करिएगा। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं अब फ्रेंड्स, बाय बाय।